जय श्री राम मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Astro guru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियाँ व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं महान पुण्य को देने वाली और सभी पापों का हरण करने वाली हनुमान जयंती की पावन व्रत कथा और पूजा विधि के बारे में। तो इस व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक आप श्रवण करेंगे तो आपके सारे दुख संकट भगवान हनुमान जी की कृपा से दूर होंगे। तो मित्रों, पूरे वीडियो को आप ध्यान पूर्वक देखेंगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिल पाएगा। तो भगवान प्रभु श्री राम के भक्त संकट मोचन महावीर बजरंग बली हनुमान जी की महिमा सबसे ही न्यारी है। सूरज को निगलना, पर्वत को उठा करके उड़ना, रावण की सोने की लंका को फूकना, कितने ही ऐसे असंभव लगने वाले कार्य हैं जिन्हें श्री हनुमान जी ने करके दिखाया है। तो माता अंजनी के लाल और पिता पवन के पुत्र वीर हनुमान जी का जन्म चैत्र माह की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। यह अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार इस, इस, इस वर्ष में यह तिथि रहेगी, दिनांक 8 अप्रैल 2020 को रहेगी। तो आइए अब हम जानते हैं कि पवन पुत्र हनुमान जी के बारे में विशेष क्या है। तो हनुमान जी की जन्म की कथा इस प्रकार से है कि हनुमान जी का जन्म वैसे तो दो तिथियों के रूप में मनाया जाता है। पहला जो है चैत्र माह की पूर्णिमा को, तो दूसरी तिथि कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को इस दिन इनका पर्व यह मनाया जाता है। तो पौराणिक ग्रंथों के अनुसार दोनों तिथियों का उल्लेख हमको मिलता है, लेकिन एक तिथि को जन्म दिवस के रूप में तो दूसरी को विजय अभिनंदन महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। उनकी जयंती को लेकर दो कथाएं प्रचलित होती हैं। तो ऐसा माना जाता है कि माता अंजनी के उदर से हनुमान जी उत्पन्न हुए। उन्हें बड़ी जोर से भूख लगी हुई थी, इसलिए वे जन्म लेने के तुरंत बाद आकाश में उछले और सूर्य को फल समझ करके खाने की ओर दौड़े। उस दिन राहु भी सूर्य को अपना ग्रास बनाने के लिए आया हुआ था, लेकिन हनुमान जी को देखकर उसने इसे दूसरा राहु समझ लिया था। तभी इंद्र ने पवन पुत्र पर वज्र से प्रहार किया, जिससे उनकी ठोड़ी पर चोट लगी और उसमें टेढ़ापन आ गया था। इसी कारण से उनका नाम हनुमान पड़ा था। इस दिन चैत्र माह की पूर्णिमा तिथि होने से इस तिथि को हनुमान जयंती के रूप में मनाया जाता है। वहीं दूसरी कथा के अनुसार माता सीता से हनुमान जी मिले, अमरता का वरदान पाया। ऐसा हुआ कि एक बार माता सीता अपनी मांग में सिंदूर लगा रही थी, तो हनुमान जी को यह देख करके जिज्ञासा हुई कि माता ऐसा क्यों कर रही है। उनसे अपनी शंका को रोका न गया और माता से पूछ बैठे कि माता, आप अपनी मांग में सिंदूर क्यों लगाती हैं? माता सीता ने कहा कि इससे मेरे स्वामी श्री राम की आयु और उनके सौभाग्य में वृद्धि होती है। राम भक्त हनुमान जी ने विचार किया कि जब माता सीता के चुटकी भर सिंदूर लगाने से प्रभु श्री राम का सौभाग्य और उनकी आयु बढ़ती है, तो क्यों न पूरे शरीर पर ही मैं सिंदूर लगा लूं।
उन्होंने ऐसा ही किया। इसके बाद माता सीता ने उनकी भक्ति और समर्पण को देख करके महावीर हनुमान को अमरता का वरदान दिया था। ऐसा माना जाता है कि यह दिन दीपावली का दिन था, इसलिए इस दिन को भी हनुमान जयंती के रूप में मनाया जाता है। सिंदूर चढ़ाने से भगवान बजरंग बली के अति प्रसन्न होने का यही रहस्य होता है। यह थी हनुमान जयंती की व्रत कथा। इनकी पूजा विधि इस प्रकार से है। व्रत रखने वाले को व्रत की पूर्व रात्रि से ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, जमीन पर शयन करना चाहिए, प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में सूर्योदय से पहले उठना चाहिए। प्रभु श्री राम और माता सीता एवं हनुमान जी का स्मरण प्रातःकाल करना चाहिए। फिर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के स्नान करना चाहिए। बजरंग बली हनुमान जी की प्रतिमा की प्रतिष्ठा करके विधि पूर्वक पूजन उनकी करना चाहिए। श्री हनुमान जी की कर्पूर से आरती उतारना चाहिए। इसके बाद हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ भी करना चाहिए। इस दिन श्री रामचरित मानस के सुंदरकांड या हनुमान चालीसा का अखंड पाठ करवाया जा सकता है या स्वयं कर सकते हैं। और इस दिन प्रसाद के रूप में गुड़ और भीगे हुए चने, बेसन के लड्डू आप प्रयोग कर सकते हैं। पूजन सामग्री के लिए गेंदा, गुलाब, कनेर, सूरजमुखी आदि के लाल या पीले पुष्प, सिंदूर, केसर युक्त चंदन, धूप, अगरबत्ती, गुग्गुल, शुद्ध घी, चमेली के तेल का दीपक आदि इसमें ले सकते हैं। इस दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला चढ़ाएं तो उससे सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी हो जाती है। इस दिन श्रद्धा पूर्वक भगवान की पूजन अर्चन करने से समस्त मनोकामनाएं पूरी होती है। तो इस दिन का शुभ मुहूर्त इस प्रकार से रहेगा कि चैत्र माह की पूर्णिमा को मनाई जाने वाली जो हनुमान जयंती का जो पर्व है, दिनांक 8 अप्रैल 2020 बुधवार के दिन रहेगा। हनुमान जयंती की यह तिथि है। इस तिथि का आरंभ वैसे 7 अप्रैल 2020 को दोपहर 12 बजे से बारह बज के एक मिनट से आरंभ हो जाएगी। पूर्णिमा तिथि की समाप्ति होगी दिनांक 8 अप्रैल 2020 को प्रातःकाल आठ बज के चार बजे तक तिथि की समाप्ति होगी। तो सवेरे के समय पूजन करना वैसे श्रेष्ठ रहेगा, लेकिन उदयात तिथि होने के कारण दिन भर भगवान हनुमान जी की पूजा अर्चना इस दिन की जा सकती है और उनकी प्रसन्नता के लिए विशेष प्रयोग भी आप कर सकते हैं। हनुमान जी के कवच मंत्र का आप पाठ कर सकते हैं। ओम हम हनुमते नमः, इस मंत्र का अधिक से अधिक इस दिन जाप करने से भगवान हनुमान जी की विशेष कृपा दृष्टि आपको मिलेगी और सभी प्रकार के पुण्य करने से जो फल मिलता है वह फल इस मंत्र का जाप करने से आपको प्राप्त होगा और हनुमान जी महाराज की विशेष कृपा दृष्टि आपको मिलती रहेगी। और हनुमान जयंती के दिन आप विशेष उपाय कर सकते हैं जिससे हनुमान जी महाराज की विशेष कृपा दृष्टि आपको मिलेगी। व्यापार, व्यवसाय या कार्य क्षेत्र में आने वाले दुख, संकट व बाधाएं आपकी दूर होगी। तो आज आपको हम बताने जा रहे हैं चौदह ऐसे उपाय जो अचूक उपाय हैं। इन उपायों को करने से आपकी मनोकामनाएं शीघ्र पूर्ण होगी। तो सबसे पहला उपाय तो इस प्रकार से है कि हनुमान जयंती पर सरसों के तेल के दीपक में लौंग डालें और ये दीपक हनुमान जी के सामने आप प्रज्वलित करें, कर्पूर से उनकी श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें। इस उपाय से आपके दुख संकट सब दूर हो जाएंगे। दूसरा उपाय इस प्रकार से है कि हनुमान जी के मंदिर में जाएं, वहां पर एक नारियल पर स्वास्तिक बनाएं। इसके बाद यह नारियल हनुमान जी को अर्पण करें, साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ करें, तो इससे आपका बुरा समय दूर होगा, विघ्न संकट आपकी आने वाली दूर हो जाएगी। तीसरा उपाय इस प्रकार से है कि हनुमान जयंती पर सूर्यास्त के पश्चात हनुमान जी के सामने चार मुख वाला दीपक प्रज्वलित करें। चौमुखा दीपक यानी दीपक में चार बत्तियां रख करके चारों ओर उससे उसको आपको जलाना है, उस दीपक की आपको पूजन करना है। इस उपाय से घर परिवार की सारी परेशानियां खत्म हो जाएगी। चौथा उपाय इस प्रकार से है, यदि आप विधिवत पूजा नहीं कर पा रहे हैं तो हनुमान जी को लाल पीले पुष्प जैसे कि कमल, गुलाब, गेंदा या सूर्यमुखी का पुष्प चढ़ा दें। इस उपाय से सभी सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होने लगेगी। अगला उपाय, पांचवा उपाय इस प्रकार से है कि हनुमान जयंती के पर्व पर पारे से बने हुए हनुमान जी की प्रतिमा की श्रद्धा पूर्वक आप पूजन करें और साथ ही ओम राम दूताय नमः इस महामंत्र का जप कम से कम 108 बार आप करें। मंत्र जप के लिए रुद्राक्ष की माला का उपयोग आप कर सकते हैं। इस उपाय से आपके सभी दुख कष्ट दूर होने लगेंगे। अगला उपाय, छठा उपाय इस प्रकार से है कि हनुमान जी को गाय के शुद्ध घी से बना हुआ प्रसाद अर्पण करें। यह प्रसाद भक्तों में वितरण करें और खुद भी प्रसाद ग्रहण करें। इस उपाय से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और आपके दुख कष्ट दूर कर देते हैं। अगला सातवां उपाय इस प्रकार से है कि हनुमान जी को लाल लंगोट के लिए वस्त्र बना करके, लंगोट बना करके अर्पण करें, लाल ध्वजा चढ़ावें, साथ ही सिंदूर भी अर्पण करें। चमेली के तेल में मिला करके सिंदूर अर्पण करें और चमेली के तेल का ही दीपक जलावें। इस उपाय से हर कार्य में आपको सफलता प्राप्त होती रहेगी। अगला आठवां उपाय इस प्रकार से है, हनुमान जयंती पर हनुमान जी की तस्वीर घर में पवित्र स्थान पर इस तरह आप लगाएं कि हनुमान जी का मुख दक्षिण दिशा की ओर हो। इस उपाय से शत्रुओं पर आपको विजयश्री की प्राप्ति होगी। इस तस्वीर की आप गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन भी कर लेवें और बैठ करके हनुमान चालीसा अथवा सुंदरकांड का श्रद्धा पूर्वक पाठ करें तो आपको शत्रुओं पर विजय श्री की प्राप्ति होगी। आपके शत्रु आपके ऊपर हावी नहीं हो पाएंगे। अगला नवा उपाय इस प्रकार से है, हनुमान जी का विशेष श्रृंगार आप हनुमान जयंती के पर्व पर करें। सिंदूर और चमेली के तेल से उनको चोला अर्पण करें और वस्त्र आदि उनको श्रृंगार की सामग्री सब अर्पण करें। तो इस उपाय को करने से आपकी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी होने लगेगी। अगला दसवां उपाय इस प्रकार से है, दुखों से मुक्ति पाने के लिए हनुमान जयंती के पर्व पर पीपल के ग्यारह पत्ते लेवें, साफ शुद्ध जल से उनको धो लेवें। इन पत्तों के ऊपर चंदन या कुमकुम से भगवान श्री राम का नाम लिखें और इन पत्तों की माला बना करके हनुमान जी को अर्पण करें और गंध पुष्प अक्षत के द्वारा उनकी पूजा करके हनुमान चालीसा का भी पाठ करें। तो ऐसा करने से दुख संकट बाधाएं आपकी स्वतः दूर होने लगेगी। अगला ग्यारहवां उपाय इस प्रकार से है, हनुमान जयंती पर आप पान का बीड़ा बनवा करके हनुमान जी को अर्पण करें। ऐसा करने से हनुमान जी महाराज की विशेष कृपा दृष्टि आपको मिलती रहेगी। अगला बारहवां उपाय इस प्रकार से है। किसी भी हनुमान जी के मंदिर में काली उड़द के ग्यारह दाने, सिंदूर, चमेली का तेल, पुष्प, प्रसाद आदि अर्पण करें। एक श्रीफल भी अर्पण करें और बैठ करके हनुमान चालीसा का श्रद्धा पूर्वक पाठ करें। तो इस उपाय को करने से कुंडली के सभी ग्रह दोष आपके दूर हो जाएंगे। अगला तेरहवां उपाय इस प्रकार से है कि एक नारियल पर सिंदूर और लाल धागा लपेट करके उसके ऊपर अक्षत चढ़ावें। नारियल की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। इसके बाद यह नारियल हनुमान जी को अर्पण करें और हनुमान चालीसा या हनुमान जी के बीज मंत्र का बैठ करके जाप करें, तो इससे धन लाभ के योग आपके लिए प्रबल हो जाएंगे। अगला चौदहवां उपाय इस प्रकार से है कि हनुमान जयंती के इस महापर्व पर काली गाय को रोटी अवश्य खिलावें और पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। दीपक में काली उड़द के तीन दाने भी डाल देवें। तो यह उपाय जो है बड़ी से बड़ी परेशानियों से आपको बचा सकता है और आने वाले आपके जीवन में विघ्न संकट सब दूर हो जाएंगे। तो यह थे हनुमान जी को प्रसन्न करने के हनुमान जयंती के कुछ खास उपाय। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें, जिससे अधिक से अधिक लोग इसका लाभ प्राप्त कर सकें। धन्यवाद। जय श्री राम मित्रों, फिर मिलेंगे।